My dear students, dear friends and dear brothers and sisters, once again I welcome to all of you in Dr. S. Chandra Online Classes for Education. मेरे प्रिय विद्यार्थियों, प्यारे भाई और बहनों, प्यारे साथियों, प्यारे मित्रों, मैं आप सभी लोगों का एक बार फिर से doctor S Chandra online classes for education में स्वागत करता हूं। आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। प्रिय विद्यार्थियों, पंडित दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय गोरखपुर से जो विद्यार्थी B A B S C B com अर्थात अंडर ग्रेजुएशन कर रहे हैं, उनके लिए एक कंपलसरी MINOR पेपर रखा गया है CBCS MODE के तहत, और उस MINOR COURSE का कोर्स कोड है HIS 106, नाम है उसका इंट्रोडक्शन टू दीनदयाल उपाध्याय। सत्र 2023-24 के लिए जो फर्स्ट और थर्ड सेमेस्टर के विद्यार्थी हैं उनके लिए इस कोर्स का एग्जाम 24 जनवरी 2024 को हुआ था। इस एग्जाम में जो क्वेश्चन पेपर आया था, जो प्रश्न आया था, उन प्रश्नों के क्या उत्तर होंगे उसी के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंतर्गत चर्चा करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं और HIS 106 introduction to Deendayal Upadhyay का जो माइनर का पेपर 24 जनवरी 2024 को फर्स्ट और थर्ड सेमेस्टर के विद्यार्थियों के लिए हुआ था, उस क्वेश्चन पेपर को हम लोग सॉल्व करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, देखिए आपके स्क्रीन पर ये पेपर आ गया है HIS 106 undergraduate first and third semester examination 2023-24 compulsory paper minor course introduction to Deendayal Upadhyay. यह जो क्वेश्चन पेपर था वह डेढ़ घंटे का था और अधिकतम मार्क्स जो थे वो 100 नंबर का था, मीन्स मैक्सिमम मार्क्स जो था वो 100 था। पुस्तिका में कुल 50 प्रश्न दिए गए हैं, सभी प्रश्न करने होंगे, प्रत्येक प्रश्न 2 अंक का होगा, अर्थात 50 क्वेश्चन दिए गए थे, हर प्रश्न का 2 अंक था, कुल जो पेपर था वो 100 नंबर का पेपर था। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, DeenDayal Upadhyay concepts of upliftment of the last man of the society is known as. DeenDayal Upadhyay के समाज के अंतिम व्यक्ति के उत्थान की अवधारणा को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है सर्वोदय, धर्मोदय, अंत्योदय या ओवरऑल डेवलपमेंट। तो किस नाम से जाना जाता है? अंत्योदय के नाम से जाना जाता है। So here the C option is the right option. अगला प्रश्न प्रश्न संख्या 2, according to Pandit DeenDayal Upadhyay which of the following was not included in the minimum needs of person. Pandit DeenDayal Upadhyay के अनुसार व्यक्ति की न्यूनतम आवश्यकताओं में निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन है roti, cloth, house and government job, रोटी, कपड़ा, मकान और सरकारी नौकरी। तो दीनदयाल उपाध्याय जी के अनुसार जो न्यूनतम आवश्यकताएं हैं उसमें सरकारी नौकरी नहीं है। So here the D option is the right option. अगला प्रश्न प्रश्न संख्या 3, Panchjan was a magazine. Panchjan एक पत्रिका थी, मासिक पत्रिका थी, पाक्षिक थी या साप्ताहिक या दैनिक थी? मंथली, फोर्टनाइटली, वीकली या डेली। तो पंचजन कैसी पत्रिका थी? एक साप्ताहिक पत्रिका थी। So here the C option is the right option, weekly. अगला प्रश्न प्रश्न संख्या 4, क्वेश्चन नंबर 4, प्रश्न है DeenDayal Upadhyay was a follower of which religion? Parsi, Christian, Jain या सनातन। दीनदयाल उपाध्याय किस धर्म के अनुयायी थे? पारसी, ईसाई, जैन या सनातन। तो सनातन धर्म के के अनुयायी थे। So here the D option is the right option, Sanatan. अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 5, प्रश्न संख्या 5, प्रश्न है पंचजन की प्रथम संपादक कौन था? Who was the first editor of Panchjan? Option है एल के आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी, अटल बिहारी वाजपेयी या दीनदयाल उपाध्याय।
तो पांचजन के जो प्रथम संपादक थे वे कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। So here the C option is the right option, Atal Bihari Vajpayee. Next question, question number six, प्रश्न संख्या छह प्रश्न है, अखिल भारतीय जनसंघ का संस्थापक कौन था? Who was the founder of All India Jansangh? Option है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, नरेंद्र मोदी या लालकृष्ण आडवाणी। तो अखिल भारतीय जनसंघ के जो संस्थापक थे वे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी थे। So here the B option is the right option. अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सात, question number seven, when was the Rashtra Dharma Prakashan limited established? Rashtra Dharma Prakashan limited कब स्थापित हुआ? तो ध्यान दीजिए प्रिय विद्यार्थी, इसका आंसर जो है, ऑप्शन जो है उन्नीस सौ छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस और उनचास है। कहीं इसका आपको आंसर जो है उन्नीस सौ सैंतालीस मिलेगा, कहीं इसका आंसर आपको उन्नीस सौ अड़तालीस मिलता है। तो राष्ट्रधर्म जो पत्रिका थी उसकी शुरुआत हुई थी नाइनटीन फोर्टी सेवन में और राष्ट्रधर्म प्रकाशन लिमिटेड छब्बीस ग्यारह छब्बीस ग्यारह और उन्नीस सौ अड़तालीस, छब्बीस ग्यारह उन्नीस सौ अड़तालीस को एक सार्वजनिक कंपनी के रूप में स्थापित हुई थी। इसका मतलब यह है कि इसका आंसर नाइनटीन फोर्टी एट होना चाहिए, सी होना चाहिए, ठीक है। तो राष्ट्रधर्म जो <clears throat> पत्रिका थी इसकी शुरुआत उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई और राष्ट्रधर्म प्रकाशन लिमिटेड छब्बीस ग्यारह उन्नीस सौ अड़तालीस को एक निगमित और एक सार्वजनिक कंपनी। तो चूंकि इसका निगमन जो है उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ था, इसलिए इसका जो सी ऑप्शन है, सी ऑप्शन को हम सही उत्तर इसका मानेंगे नाइनटीन फोर्टी एट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या आठ, when was the first issue of Panchajanya published, published? Panchajanya का प्रथम अंक का प्रकाशित हुआ? ऑप्शन है चौदह जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ छियालीस और उन्नीस सौ चौवालीस। तो पांचजन का जो प्रथम अंक था वह चौदह जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को प्रकाशित हुआ था, पब्लिश हुआ था। So B option is the right option, fourteen January nineteen forty eight. अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या नौ, the priceless thought of Pandit DeenDayal Upadhyay was. Pandit DeenDayal के अनमोल विचार था। Boss of our nationality is Bharat Mata. हमारी राष्ट्रीयता का बेस होना चाहिए, हमारी राष्ट्रीयता का आधार भारत माता है। दूसरा है स्वप्रेम, लव ऑफ our nation, स्वप्रेम या राष्ट्र के लिए हमारा प्रेम। सी है इंटीमेसी या आत्मीयता, एंड डी है अवेयरनेस या जागरूकता। तो पंडित दीनदयाल जो, जो अनमोल विचार थे उसमें था base of our nationality is Bharat Mata, हमारी राष्ट्रीयता का आधार क्या है, वो भारत माता है। So here the A option is the right option. अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दस, who is the author of Jansangh Siddhant और नीति? जनसंघ सिद्धांत और नीति के लेखक कौन है? ऑप्शन है महात्मा गांधी, रविन्द्रनाथ टैगोर, मोहन राम मोहन राय, तो यहाँ और डी है पंडित दीनदयाल उपाध्याय। तो जो डी ऑप्शन है Pandit DeenDayal Upadhyay, it is the right option. Jansangh Siddhant और नीति के लेखक कौन थे? पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी थे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या ग्यारह, who among the following was the author of Samrat Chandragupta? निम्नलिखित में से कौन सम्राट चंद्रगुप्त का लेखक था? महात्मा गांधी, विवेकानंद, दीनदयाल उपाध्याय, इनमें से कोई नहीं। तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने सम्राट चंद्रगुप्त लिखा था।
So here the C option is the right option, Pandit DeenDayal Upadhyay. अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 12, पंडित दीनदयाल उपाध्याय पर प्रथम डाक टिकट कब जारी हुआ? When was the first postage stamp issued on Pandit DeenDayal Upadhyay? Option है 1977, 1978, 79 एंड 80। तो कब हुआ था? 1978 ईस्वी में पंडित दीनदयाल उपाध्याय पर प्रथम डाक टिकट जारी हुआ था। So here the B option is the right option, 1978। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 13, क्वेश्चन नंबर 13। प्रश्न है which industry was promoted by Pandit Deendayal? Pandit DeenDayal ने किस उद्योग को बढ़ावा दिया? Small industry, cottage industry, big industry या नन ऑफ द एबव? लघु उद्योग, कुटीर उद्योग या बड़े उद्योग को, या इनमें से कोई नहीं। तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने कुटीर उद्योग को बढ़ावा दिया था। So here the B option, that is cottage industry is the right option. Next question है what should be the body, mind, intellect and soul? शरीर, मन, बुद्धि और आत्मा कैसी होनी चाहिए? सेपरेट, इंटीग्रेटेड, कल्चर्ड या नन ऑफ the above? अलग अलग, एकीकृत, सुसंस्कृत या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ध्यान दीजिए, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के अनुसार जो शरीर है, मन है, शरीर जो है वो मन, बुद्धि एवं आत्मा का समुच्चय होता है। शरीर क्या है? मन, बुद्धि और आत्मा का समुच्चय है और इसको कैसा होना चाहिए? कल्चर्ड होना चाहिए, वेल कल्चर्ड होना चाहिए, सुसंस्कृत होना चाहिए। सो यहाँ पे जो सी ऑप्शन है, C option is the right option. Pandit DeenDayal Upadhyay ji के अनुसार शरीर, मन, बुद्धि और आत्मा का समुच्चय हो, होता है और वह वेल कल्चर्ड या सुसंस्कृत होना चाहिए। अगला है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, प्रश्न संख्या 15, जनसंघ का की प्रथम प्रादेशिक इकाई कहाँ स्थापित की गई? Where was the first provincial unit of Jansangh established? Agra, Prayagraj, Varanasi या लखनऊ? तो डियर स्टूडेंट्स, जनसंघ की जो प्रथम प्रादेशिक इकाई थी वह कहाँ स्थापित की गई थी? तो 21 अक्टूबर 1951 को दिल्ली में जनसंघ की स्थापना हुई। ध्यान दीजिए कब हुई? दिल्ली में जनसंघ की स्थापना 21 अक्टूबर 1951 को हुई थी। जनसंघ की स्थापना के पूर्व 2 सितंबर 1951 को लखनऊ में, लखनऊ में उत्तर प्रदेश का गठन हुआ, लखनऊ में उत्तर प्रदेश जनसंघ इकाई का गठन हुआ और दीनदयाल उपाध्याय जी प्रदेश मंत्री बनाए गए। तो लखनऊ में ल-, लखनऊ में उत्तर प्रदेश जनसंघ इकाई का गठन होता है 2 सितंबर 1951 को। तो यहाँ पे जो डी ऑप्शन है, D option is the right option, जो डी विकल्प है वह जो है सही उत्तर है। अगला प्रश्न है आपका, what type of magazine was the Rashtra Dharma? Rashtra Dharma जो है वो किस तरह की पत्रिका थी? तो ध्यान दीजिए, जो राष्ट्रधर्म थी वह <clears throat> ऑप्शन है आपका साप्ताहिक, पाक्षिक, मासिक या दैनिक। तो राष्ट्रधर्म जो है एक हिंदी मासिक पत्रिका थी, सो यहाँ पे C option is the right option. जबकि साप्ताहिक की हम बात करते हैं, साप्ताहिक जो पत्रिका थी वो कौन सी थी? पांच जन्य थी, ठीक है, और दैनिक जो थी वो स्वदेशी थी। तो राष्ट्रधर्म किस तरह की पत्रिका थी? मासिक पत्रिका थी, so here the C option is the right option.
अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 17, जनसंघ और मुसलमान is the written by. Jansangh और मुसलमान किसकी रचना है? ऑप्शन है श्यामा प्रसाद मुखर्जी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय, अटल बिहारी वाजपेयी या लालकृष्ण आडवाणी। तो जनसंघ और मुसलमान जो एक, अ, कृति है किसकी लेख-, अ, किसकी रचना है? वह जो है अटल बिहारी वाजपेयी जी की रचना है। सो यहाँ पे C option is the right option. अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 18, अटल बिहारी वाजपेयी जी की मृत्यु कब हुई? ऑप्शन से है क्वेश्चन नंबर 18, अटल बिहारी वाजपेयी की मृत्यु कब हुई? ऑप्शन से 16 अगस्त 2016, 16 अगस्त 2017, 16 अगस्त 2018 या 16 अगस्त 2019। तो डियर स्टूडेंट, अटल बिहारी वाजपेयी जी की मृत्यु जो है 16 अगस्त 2018 को हुई थी। When did Atal Bihari Vajpayee died? तो on 16 August 2080। So see here C option is the right option. अगला प्रश्न है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, प्रश्न संख्या 19 प्रश्न है Jagat Guru Shankaracharya is written by. Jagat Guru Shankaracharya किसकी रचना है? ऑप्शन है विवेकानंद, महात्मा गांधी, कबीर, पंडित दीनदयाल उपाध्याय। तो Jagat Guru Shankaracharya is written by Pandit DeenDayal Upadhyay. Jagat Guru Shankaracharya जो है वो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की रचना है। So here the D option is the right option. Next question, अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 20 क्वेश्चन है which one of the following was the editor of Rashtra Dharma. निम्नलिखित में से कौन राष्ट्र धर्म का संपादक था? आपके जो ऑप्शंस हैं, विकल्प जो है वो ए है गोलवलकर, बी है अटल बिहारी वाजपेयी, सी है बाल मुकुंद पांडे एंड डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो डियर स्टूडेंट्स, राष्ट्र धर्म के जो संपादक थे कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। So here the B option is the right option. अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 21, क्वेश्चन नंबर 21 प्रश्न है when did Pandit DeenDayal Upadhyay died. Pandit DeenDayal Upadhyay ji की मृत्यु कब हुई थी? तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की मृत्यु 11 फरवरी 1968 को हुई थी। So here D option is the right option, 11 February 1968। Next question है क्वेश्चन नंबर 22, प्रश्न संख्या 22 प्रश्न है when did Pandit DeenDayal Upadhyay become the general secretary of All India Jansangh. Pandit DeenDayal Upadhyay Akhil Bharatiya Jansangh के महामंत्री कब बने? ऑप्शन है 1950, 51, 52 या 53। तो डियर स्टूडेंट्स, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी अखिल भारतीय जनसंघ के महामंत्री 1951 में बने थे। So here the option B is the right option, 1951 या 1951। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, प्रश्न संख्या 23 प्रश्न है DeenDayal Upadhyay died at which place. DeenDayal Upadhyay ji की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? ऑप्शन है वाराणसी, इलाहाबाद, मुगलसराय, पटना। तो उनकी मृत्यु कहाँ हुई थी? मुगलसराय स्टेशन पे हुई थी। So here the C option is the right option, Mughalsarai railway station. Next अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 24, क्वेश्चन नंबर 24, what was the name of DeenDayal Upadhyay mother. DeenDayal Upadhyay ji की माता क्या नाम था? दुर्गा देवी, राम प्यारी, राधा या कमला देवी। तो दीनदयाल उपाध्याय जी की माता का नाम राम प्यारी जी था। So here the B option is right option, Ram Pyari. Next question, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 25, क्वेश्चन नंबर 25 प्रश्न है what was the nick name of Pandit DeenDayal Upadhyay. Pandit DeenDayal Upadhyay ji का उपनाम क्या था? दीनू था, दया था, दीना था या देव था? तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का जो उपनाम था that was Deena. So here the C option is the right option, Deena.
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, प्रश्न संख्या 26 प्रश्न है who was an exponent of integral humanism? Swami Vivekananda, Dayanand Saraswati, Deendayal या सरचंद विद्यासागर। एकात्म मानववाद का प्रतिपादक कौन था? तो एकात्म मानववाद का प्रतिपादक पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी थे। So here the C option is the right option. अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 27, what was the father's name of Pandit DeenDayal Upadhyay? Pandit DeenDayal Upadhyay ji के पिता का क्या, क्या नाम था? श्यामा प्रसाद मुखर्जी, शिवदयाल, भगवती प्रसाद, प्रसाद उपाध्याय, दयानंद। तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के पिता का नाम भगवती प्रसाद उपाध्याय था। So here the C option is the right option. Next question है क्वेश्चन नंबर 28, प्रश्न संख्या 28 प्रश्न है in which district Pandit DeenDayal Upadhyay was born? Pandit DeenDayal Upadhyay ji का जन्म किस जिले में हुआ था? मथुरा, इटावा, आगरा या मेरठ? तो कहाँ हुआ था? मथुरा जिले में हुआ था। So here the A option is the right option, Mathura. Next question, अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 29, क्वेश्चन नंबर 29 प्रश्न है which one of the following was the editor of Dainik Swadesh? निम्नलिखित में से कौन दैनिक स्वदेश का संपादक था? आपके ऑप्शंस हैं ए मुरली मनोहर जोशी, बी है स्वदेश श्यामा प्रसाद मुखर्जी, सी है दीनदयाल उपाध्याय एंड डी है अटल बिहारी वाजपेयी। तो डियर स्टूडेंट, जो संपादन का काम किया गया था पत्रिकाओं को अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा किया गया था। सो यहाँ पे डी ऑप्शन जो है राइट ऑप्शन है। अटल बिहारी वाजपेयी जी ने राष्ट्रधर्म और पांच जन मासिक पत्रिका का भी संपादन का काम किया था। स्वदेश और वीर अर्जुन जो दैनिक समाचार पत्र थे इसके भी संपादन का काम किया था। So here the right option is the D, Atal Bihari Vajpayee. Next question, question number 30, प्रश्न संख्या 30 प्रश्न है when did Shyama Prasad Mukherjee died? Shyama Prasad Mukherjee ji की मृत्यु कब होती है? तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी की जो मृत्यु होती है सेकेंड जून 1953 को कश्मीर, अ, श्रीनगर में होती है। सो यहाँ पे A option is the right option, 1953 AD 1953 ईस्वी। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, that is question number 31, प्रश्न संख्या 31। प्रश्न है अमर बलिदान is written by, Amar Balidan किसकी रचना है? ऑप्शन है अटल बिहारी वाजपेयी, दीनदयाल उपाध्याय, भगत सिंह या लाल कृष्ण आडवाणी। तो डियर स्टूडेंट्स, अमर बलिदान जो है एक कविता है और ये किसकी रचना है? अटल बिहारी वाजपेयी जी की रचना है। अटल बिहारी वाजपेयी जी की कुछ काव्य रचनाएं जो हैं, जो कविताएं हैं वो हैं जैसे मेरी 51 कविताएं, न दैन्यम पलायनम, मृत्यु और हत्या और अमर बलिदान। तो अमर बलिदान किसकी काव्य रचना है? अटल बिहारी वाजपेयी जी की है। सो here A option is the right option. अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 32, क्वेश्चन नंबर 32 प्रश्न है Atal Bihari Vajpayee was elected parliament, elected parliament seat in 1957 at. 1957 में अटल बिहारी वाजपेयी किस संसदीय सीट से चुने गए थे? लखनऊ से, मथुरा से, ग्वालियर से या बलरामपुर से? तो प्रिय विद्यार्थियों, 1957 में अटल बिहारी वाजपेयी जी जो है बलरामपुर, जो कि जिला गोंडा उत्तर प्रदेश पड़ता है, वहां से जनसंघ के प्रत्याशी के रूप में विजयी होकर के लोकसभा में पहुंचे थे। So here the B, D option, D option that is Balrampur is the right option. अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 33, क्वेश्चन नंबर 33, 33, when did Atal Bihari Vajpayee become the prime minister's first times in India?
भारत में पहली बार अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री कब बने? ऑप्शन से सोलह मई छियानवे, सोलह मई निन्यानवे, सोलह उन्नीस मार्च अट्ठानवे, तेरह अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे। तो फिर विद्यार्थियों आप सभी लोग पढ़े भी होंगे कि अटल बिहारी वाजपेयी जी कुल तीन बार जो है प्रधानमंत्री बने थे हमारे देश के। पहली बार कब बने थे? सोलह मई को बने थे, सोलह मई नाइनटीन नाइन्टी सिक्स, उन्नीस सौ छियानवे को बने थे, जब वे मात्र तेरह दिन जो है प्राइम मिनिस्टर के रूप में रहे। फिर वे उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर के उन्नीस सौ निन्यानवे तेरह महीने के लिए रहे, ठीक है, तेरह, तेरह महीने के लिए उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर उन्नीस सौ निन्यानवे सेकेंड टाइम्स, और तीसरी बार उन्नीस मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे को वे प्राइम मिनिस्टर बने और बाईस मई दो हज़ार चार तक रहे। तो पूर्ण कार्यकाल उनका तीसरी बार था। पहली बार मात्र तेरह दिन, दूसरी बार तेरह महीने और तीसरी बार जो है पूर्ण कार्यकाल के लिए। पहली बार कब बने थे? सोलह मई <clears throat> उन्नीस सौ छियानवे को, दूसरी बार अट्ठानवे, उन्नीस सौ अट्ठानवे में बने थे और तीसरी बार उन्नीस मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे में बने थे। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो राइट ऑप्शन है that is a, सोलह मई उन्नीस सौ छियानवे, nineteen ninety six, sixteen May nineteen ninety six. अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौंतीस, question number thirty four. In nineteen ninety six Atal Bihari Vajpayee was elected parliament seat at Delhi, Bhopal, Lucknow, Gwalior. उन्नीस सौ छियानवे में अटल बिहारी वाजपेयी लोकसभा सीट से चुने गए। किस लोकसभा सीट से? दिल्ली, भोपाल, लखनऊ या ग्वालियर। तो प्रिय विद्यार्थियों, जो उन्नीस सौ छियानवे में अटल बिहारी वाजपेयी जी दो जगह से चुनाव लड़ते हैं, एक तो लखनऊ से लड़ते हैं और दूसरा गुजरात गांधीनगर से लड़ते हैं, ठीक है। दोनों जगह वे जीतते हैं, लेकिन इसके बाद वे लखनऊ को अपनी कर्मभूमि बना लेते हैं और उन्नीस सौ अट्ठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार चार का लोकसभा चुनाव लखनऊ सीट से जीत करके वे सांसद बनते हैं। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो राइट आंसर है वो क्या होगा? लखनऊ होगा। C option is the right option. अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर प्रश्न संख्या पैंतीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। प्रश्न है Bharatiya Janata party, party was founded in the year. Bharatiya Janata party की स्थापना कब होती है? तो भारतीय जनता पार्टी का जो गठन होता है वह कब होता है? छह अप्रैल 1980 को होता है, छह अप्रैल 1980 को होता है। तो इस तरह से जो सी ऑप्शन है 1980 या 1980, it is the right option. Bharatiya Janata party का गठन छह अप्रैल 1980 को हुआ। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या छत्तीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स प्रश्न है who was the first national president of Bharatiya Janata party. Bharatiya Janata party का पहला राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन था? ऑप्शन है श्यामा प्रसाद मुखर्जी, लाल कृष्ण आडवाणी, मोरारजी देसाई, अटल बिहारी वाजपेयी। तो अटल बिहारी वाजपेयी जी नाइनटीन एटी, उन्नीस सौ अस्सी से लेकर के छियासी तक जो है भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष थे और यही पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष थे। So here the D option Atal Bihari Vajpayee is the right option. अगर हम दिन, अ, लाल कृष्ण आडवाणी जी की बात करते हैं तो नाइनटीन एटी वन, 81 से लेकर के 91 तक ये जो है अध्यक्ष बने रहे। तो भारतीय जनता पार्टी के पहला राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन था? अटल बिहारी वाजपेयी जी थे 1980 से लेकर के 1986 तक। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या सैंतीस, क्वेश्चन नंबर 37। प्रश्न है, दैनिक स्वदेश का अंतिम संपादकीय क्या था? Dainik Swadesh, what was the last editorial of Dainik Swadesh? Option है आत्मविद्या, स्वराज, अध्यात्म या जनसंघ। तो राइट ऑप्शन है Swaraj, B option is the right option. Next question, question number 38, how many seats did the Bharatiya Jansangh get in the 1952 parliament elections? उन्नीस सौ बावन के संसदीय चुनाव में भारतीय जनसंघ को कितनी सीट प्राप्त हुई थी? ऑप्शन से 5, 14, 3 या 32। तो कुल कितनी सीट प्राप्त हुई थी? 3 सीट। उनको 3.1% वोट मिला था और कुल कितनी सीटें मिली थी? 3 सीटें मिली थी उन्नीस सौ बावन में भारतीय जनसंघ पार्टी को पार्लियामेंट या संसदीय चुनाव में। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, question number 39, idea of Antyodaya is related to. Antyodaya का विचार संबंधित है विवेकानंद से, राममोहन राय, पंडित दीनदयाल उपाध्याय से, इनमें से कोई नहीं। तो किससे संबंधित है? अंत्योदय का विचार पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी से संबंधित है। So C option is the right option. अगला प्रश्न है, which culture give the idea of human unity? मानव एकता का विचार किस संस्कृति ने दिया? ऑप्शन है पाश्चात्य, भारतीय, अरबी या इनमें से कोई नहीं। तो किस संस्कृति ने दिया? भारतीय, Indian. So here the B option is the right option, Indian. Next question, question number 41, प्रश्न संख्या 41 प्रश्न है, Pandit Deendayal was associated with which of the following daily newspaper? निम्नलिखित में से कौन सा दैनिक समाचार, किस दैनिक समाचार पत्र के साथ पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी जुड़े हुए? तो ध्यान दीजिए यहाँ पे जो <clears throat> जिस दैनिक समाचार पत्र के साथ पंडित दीनदयाल उपाध्याय जुड़े हुए थे वह स्वदेश है। पंचजन के साथ भी जुड़े थे, लेकिन वो क्या है, मासिक पत्रिका है। तो so here the A option is the right option, Swadesh. Next question है क्वेश्चन नंबर 42, प्रश्न संख्या 42, who wrote the book Rashtra Jeevan की दिशा? राष्ट्र जीवन की दिशा की पुस्तक किसने लिखी है? ऑप्शन श्यामा प्रसाद मुखर्जी, अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी या दीनदयाल उपाध्याय जी। तो राष्ट्र जीवन की दिशा पुस्तक जो है वह दीनदयाल उपाध्याय जी ने लिखी है। So here the C option is the right option, DeenDayal Upadhyay. Next question है 43, the eminent thinker Pandit DeenDayal Upadhyay was born. प्रख्यात चिंतक पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन है 25 सितंबर, 14, 15, 16 या 17। तो 25 सितंबर 1916, 25 सितंबर 1916 को पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का जन्म हुआ था। So here C option is right option. The eminent thinker Pandit DeenDayal Upadhyay was born on 25 September 1916। 25 सितंबर 1916 को प्रख्यात चिंतक पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का जन्म हुआ था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौवालीस, question number 44, Who among the following provided scholarship of rupees 10 per monthly, 10 rupees monthly to Deendayal for higher education? निम्नलिखित में से किसने दीनदयाल जी को उच्च शिक्षा के लिए 10 रुपये मासिक छात्रवृत्ति प्रदान की थी? रतन टाटा, घनश्याम दास बिड़ला, श्यामा प्रसाद मुखर्जी या भारत सरकार। तो किसने दिया था? घनश्याम दास बिड़ला जी ने दिया था। So here the B option is the right option. Next question, question number 45, प्रश्न संख्या 45 प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने एक साझे वक्तव्य में भारत पाक महासंघ की मांग की थी? Who among the following had demanded Indo Pak federation in a joint statement? Option है डॉक्टर लोहिया, और श्यामा प्रसाद मुखर्जी, डॉक्टर लोहिया, दीनदयाल उपाध्याय, दीनदयाल उपाध्याय और ए बी वाजपेयी और उपयुक्त कोई नहीं। तो डियर स्टूडेंट्स, भारत और पाक महासंघ की जो साझा मांग की गई थी, साझे वक्तव्य में मांग की गई थी, डॉक्टर लोहिया और दीनदयाल उपाध्याय जी के द्वारा की गई थी। So here the B option is the right option, doctor Lohia and DeenDayal Upadhyay. अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 46, question number 46, on whose invitation did Deen did DeenDayal Upadhyay go to America in 1963? 1963 में किसके निमंत्रण पर दीनदयाल उपाध्याय अमेरिका गए थे? ऑप्शन अमेरिकी सरकार, भारतीय दूतावास, फ्रेंड्स ऑफ इंडिया सोसाइटी, उपयुक्त से कोई नहीं। तो यहाँ पे जो मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन है that is Friends of India Society. Next question, question number 47, who said the principles of morality are not created by anyone but are discovered? किसने कहा नैतिकता के सिद्धांत किसी के द्वारा बनाए नहीं जाते बल्कि खोजे जाते हैं? ऑप्शन है श्यामा प्रसाद मुखर्जी, जवाहरलाल नेहरू, लाल कृष्ण आडवाणी या दीनदयाल उपाध्याय। तो स्टेटमेंट किसका है? दीनदयाल उपाध्याय जी का है। According to DeenDayal Upadhyay the principles of morality are not created by anyone but are discovered. DeenDayal Upadhyay ji ने कहा कि नैतिकता के सिद्धांत किसी के द्वारा बनाए नहीं जाते बल्कि खोजे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48, प्रश्न संख्या 48 प्रश्न, who wrote the book भारतीय अर्थनीति विकास की एक दिशा? भारतीय अर्थनीति विकास की एक दिशा नामक पुस्तक किसने लिखी थी? ऑप्शन है नानाजी देशमुख, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, दीनदयाल उपाध्याय, लालकृष्ण आडवाणी। तो किसने लिखी है? भारतीय अर्थनीति विकास की एक दिशा पुस्तक जो है दीनदयाल उपाध्याय जी द्वारा लिखित पुस्तक है। So C option is right option. Next question, which issue of India did DeenDayal throw light on? प्रश्न संख्या उनचास है दीनदयाल ने भारत के किन मुद्दों पर प्रकाश डाला? इकोनॉमिक, कल्चर, पॉलिटिकल, आर्थिक, सांस्कृतिक या राजनीतिक। तो प्रिय विद्यार्थियों, दीनदयाल जी ने भारत में आर्थिक मुद्दों पर भी बात की, सांस्कृतिक मुद्दों पर भी प्रकाश डाला और राजनीतिक मुद्दों पर भी प्रकाश डाला। So here D option is right option. DeenDayal Upadhyay ji ने आर्थिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक अर्थात उपयुक्त सभी मुद्दों पर प्रकाश डाला। So D option is right option. And now the last question, question number 50, प्रश्न संख्या 50, who among the following wrote the article titled राष्ट्र का स्वरूप चित्ती? राष्ट्र का स्वरूप चित्ती नामक लेख लेख किसने निम्नलिखित में से किसने लिखा है? ऑप्शन से अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी, श्यामा प्रसाद मुखर्जी या दीनदयाल उपाध्याय। तो यहाँ most appropriate answer the DeenDayal Upadhyay. So here the D option is the right option. Dear students, इस तरह से हम सभी लोगों ने 24 जनवरी 2024 को B A B S C B Com first and third semester के विद्यार्थियों के लिए जो क्वेश्चन पेपर आया था उस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व किया, उसके आंसर्स को देखा। तो dear students, thanks for watching, thanks to all of you. Please like, share and comment on the video. प्रिय विद्यार्थियों, आप इस वीडियो को लाइक करिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्किल में अपने मित्रों के साथ अधिक से अधिक शेयर कीजिए और साथ ही साथ आप इस वीडियो पे कमेंट्स भी कर सकते हैं। कमेंट्स कर यदि आपका कोई सुझाव है, कोई प्रश्न है, कोई समस्या है तो हम तक पहुंचाइए, हम आपके प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करेंगे। जो भी आपकी समस्या हो, उस समस्याओं का समाधान करने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ आपका जो बहुमूल्य सुझाव होंगे सुझावों पर अनुपालन भी करने का प्रयास करेंगे। So please like share and comment on the video, also subscribe the channel. और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आप प्ले लिस्ट में जाकर के अपने कोर्स से रिलेटेड वीडियोज को सर्च कर पाएँ, दे-, देख पाएँ, ढूंढ पाएँ। इसके जरूर एक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ पर सब्सक्राइब लिखा है उसके बगल में बेल का आइकन है उसको प्रेस कीजिए। उसको दबाने पर कुछ ऑप्शंस आते हैं, उसमें से आप ऑल के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए। इससे यह होगा कि आपके कोर्स रिलेटेड जितने भी नए वीडियोज आएंगे उसकी नोटिफिकेशन, उसकी सूचना आपको समय से मिल जाएगी और आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। तो dear students, please like share and comment on the video, also subscribe the channel and press the bell icon all. आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।